पीएम के उम्मीदवार कवि थिलाकाबामा ने पलानी में राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन की डिंडीगुल संसदीय क्षेत्र परिचयात्मक बैठक में कहा कि प्रधानमंत्री मोदी, जिन्होंने 10 वर्षों तक उत्कृष्ट तरीके से शासन किया है और दुनिया द्वारा प्रशंसा की जाती है, सत्ता में लौटने जा रहे हैं। बताया गया है, डिंडीगुल जिला पलानी पटाली पीपुल्स पार्टी डिंडीगुल संसदीय क्षेत्र के उम्मीदवार कवि थिलाकाबामा की परिचय बैठक आयोजित की गई। बैठक में बीजेपी, पीएमके, एएएमयूके, ओपीएस टीम और पटाली पीपुल्स पार्टी के कई कैडर शामिल हुए। तब बोलते हुए उम्मीदवार थिलाकाबामा ने कहा, राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन दलों की ओर से तमिलनाडु शिक्षा विकास संघ और सभी गठबंधन दलों के शिक्षक, बुजुर्ग और स्वयंसेवकों ने भाग लिया। मैं विश्वास और स्वार्थ से कहता हूं कि हमारे भारत के प्रधानमंत्री, जिन्होंने दस वर्षों तक बहुत अच्छे तरीके से शासन किया है और दुनिया उनकी प्रशंसा करती है, सत्ता में वापस आने वाले हैं। भारतीय खुफिया सेवा द्वारा एसटीपी पार्टी को डिंडीगुल निर्वाचन क्षेत्र आवंटित किया गया है। चरमपंथी विचारों वाले जिस व्यक्ति को जांच घेरे में लाया गया था, उसे उम्मीदवार के रूप में नामित किया गया है और वह डिंडीगुल जिले में आवश्यक कार्यक्रम लाएगा और जिस भी क्षेत्र में कोई समस्या होगी वह दौड़ कर आएगा।